कॉश्चन क्या लिखा है अपने पास में find the coordinate of a point which divides the line segment joining save in, minus 1 and minus 3,4 internally in the ratio of 2 used to 3 है ना yes तो जब भी ऐसा question मिले आपको ठीक है कभी भी तो एक ऐसी एक line बना लो ठीक है ना इस line को आपको A मानना है और A का coordinate जो पहला वाला coordinate हो तो क्या लिखा है वीटा 7, minus 1 लिख लिए हमने yes sir फिर एक point को वीटा क्या हमाल लेंगे B, B के point क्या लिखेंगे minus 3,4 है ना जो दूसरा वाला है इधर देखो यह x1 और यह वीटा y1 ठीक है ना इधर x2 और इधर y2 तो वीटा x1 की वीटा value कितना 7 और y1 की वीटा value कितना minus 1 ठीक है ना इधर x2 की वीटा value कितना minus 3 और y2 की value वीटा कितना 4 है ना अब किस ratio देखोती यहाँ पर क्या करो हमेशना 2 use to 3 इस point को हमको P consider करना है ठीक है ना yes P की value हमको coordinate निकालना होता x, y ठीक है ना यह वाला ratio M1 की value क्या हो जाएगी 2 है ना अचो दूसरा वाला ratio 3 दिया तो M2 की value वीटा कितना 3 ठीक है यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या ना सर देखो तो वीटा क्या हो जाएगा x निकालने के लिए फार्मूला होता है M1 x2 plus M2 x1 divided by वीटा कितना M1 M2 ठीक है ना M plus N में किरवाया हो सर हमारे सर ना तुम आठा M plus N है कोई दिक्कत ना M1 x2 यह भी कर सकते M plus N भी कर सकते ठीक है ना कोई दिक्कत नी दोनों सही है ठीक है अगर आपके teacher ने यहाँ पर M कर लिया होगा यहाँ पर N कर लिया होगा अब यह कुछ ऐसा बनेगा अच्छा आपने यहाँ पर M दो लिया हो उसको plus कर लिया होगा तो उनों teacher ने ऐसा कर लिया होगा N x1 divided by beta कितना M plus N है ना उससे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आप कोई भी follow करो देखो तो आपके पास M1 की beta value कितनी है आपके पास में तो उसक्रॉस मल्टिप्लाइड होता है simple से खंडा याद रखो M1 है तो इस साइड वाला मल्टिप्लाइड होगा M2 है इस साइड वाला मल्टिप्लाइड होगा ठीक है ना देखो M1 की beta value कितनी है अपने पास में 2 है ना और x2 की बेटा वैलू कितनी है माइनस का 3 ठीक है M2 की बेटा वैलू कितनी है 3 और x1 की बेटा वैलू कितनी है अपने पास 7 divided by कितना बेटा अपने पास में 2 plus 3 ये कितना हो जाएगा माइनस का 6 plus 21 divided by बेटा कितना 5 तो यह कितना हो जाएगा बेटा अपने पास में 15 divided by 5 तो बेटा कितना हो जाएगा आपने पास 3 तो हमें मिल गया X की बेटा वैलू कितनी मिल गई 3 है ना आओ Y के लिए भी निकाल लेते हैं तो Y के लिए फार्मूला होता है M1 Y2 plus M2 Y1 divided by बेटा कितना M1 plus M2 चलो बताओ बेटा M1 की बेटा वैलू क्या है आपके पास में 2 और Y2 की वैलू इतना 3 और बेटा कितना minus 1 divided by बेटा कितना 2 plus 3 है ना तो जाएगा 4 2 जाएट minus 3 divided by 5 तो बेटा 5 divided by 5 यहनि कितना बेटा 1 तो Y की बेटा वैलू क्या मिल गई 1 तो किस रेशियो में बेटा डिवाइड करेगा यह तो P के कोडिनेट क्या हो गए बेटा X, Y X की बेटा वैलू कितना 3 और यहाँ पर 1 तो 3 कॉमा बेटा क्या 1 यही हमारा क्या है ठीक है यह सर इधर देखो पीटा दूसरा वाला कुश्चिन जब ऐसा मिले तो क्या करना है ठीक है ना क्या लिखा है पीटा कुश्चिन रीड करो find the values of Y for which the distance between the points 3, minus 1 and B 11, Y is 10 units देखो simple सा logic है A अर इधर मानना है B ठीक है ना A के कोडिनेट क्या गिवन है पीटा 3, minus 1 B के कोडिनेट क्या गिवन है पीटा 11, Y 11, Y और यह distance जो गिवन है total वो कितना गिवन है 10 units ठीक है ना 5 कर लेंगे ना आप देखो यहाँ पर विटा कितना हो जाए कि X1 की विटा वैलू 3 और Y1 की विटा वैलू minus 1 X2 की विटा वैलू कितनी अपने पास 11 और Y2 की वैलू विटा कितना Y हमें पता है कि A B square is equal to होता है विटा Y2 minus Y1 का square plus X2 minus X1 का square ठीक है अब बताओ A B की वैलू कितना विटा 10 unit तो यहाँ हो जाएगा 10 का square Y2 की वैलू क्या विटा विटा अपने को Y है ना और y1 की वीटा बालु कितना गीवन है? तो minus minus plus का 1 plus x2 की वीटा बालु कितना गीवन है 11 x1 की वीटा 3 का isquare 10 का isquare कितना हो जाएगा? 100 है ना? अभी इसको y1 का isquare खोलो ही मताब ठीक है ना? इधर देखो बीटा 11 में से 3 चला जाएगा कितना 8 का स्कॉरर ना ठीक है ना यह हो जाएगा 100 और यह हो जाएगा इसको भी ओपन मत करना है ठीक है प्लस 64 अभी 64 की इदर लेफ्ट साइड में ट्रांसफर कर लो तो 100 वाइनस 64 इपले टू y प्लस 1 का स्कॉरर यह कितना हो जाएगा मैंटा अपने पास में 36 है ना य प्लस 1 स्कॉरर तो पीटा इस 6 का स्कॉरर हो जाएगा और यह हो जाएगा y प्लस 1 स्कॉरर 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 कैंसिल हो जाएगे तो 6 अस्वाइ ठीक है ना y प्लस 1 तो पीटा 1 इदर ट्रांसफर हो यही अपना क्या है कोई दिकत तो नहीं है कि नौ सब्सक्राइब एसे कुश्चन मिलेंगे यही तरीका होगा ठीक है कि यह सर्थ कहां तक बना दिया चलो आ गए कहां पर बैस वाले कुश्चन पर ठीक है कि अंगुश्चन फटा फट देखो उतना हो सह के उतना माक्सम मनाएगे ठीक है ना कि यह सर्थ कुश्चन नंबर ट्वेंटीटू क्या कहर रहा है बीटा कुश्चन लिखा है टैन स्क्वायर सिक्स्टी डिग्री- मैंद स्कॉन तो कोसे कि स्क्वायर 30 डिग्री- माइनस का 2, 10 स्क्वाइर वेटा कितना 30 डिग्री, 10 60 डिग्री होता है वेटा कितना root 3 का स्क्वाइर, ठीक है ना, माइनस 2, कोसिक 30 डिग्री, तो वेटा देखो, कोसिक 30 डिग्री होता है, 1 बाई 2, तो कोशक 30 डिगरी कितना हो जाएगा 2 का स्कॉयर ठीक है ना मैनस 2 10 स्कॉयर 30 डिगरी 10 30 डिगरी होता है वेटा 1 बाई रूट 3 का स्कॉयर ठीक है ना तो देखो रूट 3 का स्कॉयर क्या हो जाएगा 3 2 और 2 का स्कॉयर वेटा कितना 4 minus 2 और 1 by root 3 का square बिटा कितना 1 by 3 है ना तो 3 minus 8 minus 2 by 3 ये कितना हो जाएगा बिटा 3 में से 8 चला जाएगा तो कितना जाएगा minus का 5 है ना 2 divided by 3 कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ पर नो सर्थ देखो तो ये divided by 1 LCM लोगे बिटा 3 तो 3 का multiplied 5 के साथ में तो कितना minus का 50 और minus का 2 तो minus का 17 by 3 ठीक है ये अपना answer आया येस सर्थ ठीक है येस सर्थ ये question भी solve हो जाएगा अभी तिसको पहले यही बनाएगे ठीक है ना question number 22 23 को 23 क्या कह रहा है बिटा आपने पास कह रहा find calcium and SCF half 92 and 5 using the prime factorization ये बना लोगे क्या सर्थ ये वाला chapter नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है चलो जान दो ये फिल 24 वाला बनाते हैं आपके ने ठीक है ना येस सर्थ चलो 24 वाला देख लो question में लिखा है विटा कह रहा है x plus y कितना given है बिटा अपने पास 6 equation number 1 और बिटा लिखा है 2x minus 3y is equal to 4 equation number 2 ठीक है अब आपको इसमें elimination लगाना है ठीक है ना देखो तो अगर x के coefficient को equal करना है की y के coefficient को सवाय की coefficient को कर लो x जी है बिटा y जी कोई दिखा देखो y coefficient यहाँ पर 3 है यहाँ पर 1 है ठीक है ना तो cross multiply करो equation number 2 को 1 से और equation number 1 को 3 से ठीक है ना minus देखो multiply नहीं होगा ठीक है ना सिर्फ प्लस वाला लेना है देखो तो 3 से multiply करोगे तो 3x plus 3y is equal to विटा कितना 18 equation number 3 ठीक है 1 से multiply होगा तो 2x minus को विटा 3y is equal to 4 1 से 4 को multiply करोगे तो भाही रहेगा minus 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 plus and minus ठीक है ना yes ये तो minus करने पे cancel ही नहीं होगा तो हमें plus करना पड़ेगा ठीक है ना याद रहो minus से cancel ही नहीं होगा तो plus plus and plus ठीक है ये cancel होगा तो 5x is equal to विटा कितना कितना जाएगा ये 14 क्यों है नहीं है हाँ 22 बिटा तो x की वैलू बिटा कितना है 22 divided by 5 5 है ना yes चलो ये आ गया अब y की वैलू निकालना है आपको तो किसी भी equation पर रख लेते हैं चलो equation 1 रख लेते हैं तो इन equation बिटा कौन सा 1 तो एक्स प्लेस y is equal to क्या गिवन है आपको 6 ना तो एक्स की वैलू क्या गिवन है 22 by 5 प्लेस y is equal to 6 तो y is equal to वैटा कितना 6 minus 22 by 5 तो बच्चे इसमें गलती करते हैं तो मैं आपको सबसे यूनिक तरीका सिखाता हूँ दिखो यहां नीचे denominator में 5 है ना येस सर तो सबको 5 से multiplied करतो प्रसाथ जैसे बाटते हैं वैसे बाटतो सबको ठीक है 5 से सबको multiplied किया तो ये 5 से वाला 5 cancel हो गया यह जाएगा 5y is equal to 30 minus 22 तो 5y is equal to 30 में 30 में चल जाएगे तो कितना जाएगा बीटा है 8 ना तो y is equal to बीटा कितना 8y 5 ठीक है कोई दिक्कत है यहाँ पर जाएगा चलो दूसरा find the weather the following pair of linear equation of consistent or inconsistent तो consistent inconsistent निकालने का दो ही तरीका होता है सबसे पहले equation को क्या करो balance करके लिख लो consistent देखो तो बीटा देखो पहले ऐसा बना लो 5x minus 3y और बीटा कितना minus 11 is equal to 0 equation number 1 हना देखो तो a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 तो a1 की बीटा वैलू क्या आ गई 5, b1 की वैलू कितना आ गई minus 3, c1 की वैलू minus 11 अब equation number 2 बीटा कितना minus 10x plus 6y minus 22 is equal to 0 तो बीटा कितना a2x plus b2y plus c2 is equal to 0 a2 की वैलू कितना minus 10, b2 की वैलू 6 और c2 की वैलू minus 22, minus 22 देखो consistent के लिए क्या करते है सारे वो equal to a2 does not equal to b1 divided by b2 नहीं नहीं बीटा सिर्गे ही होता है आपको तरीका के लिए पता हूं कैसे काम को लेगा देखो तो a1 की वैलू मेरे पुसांग तो minus का 10 ठीक है ना अगर not equal आएगा तो ही होगा नहीं तो फिर नहीं होगा ठीक है तो not consistent है तो inconsistent होगा वो भी check कर लो तो inconsistent करने चेक करने के लिए तरीका क्या होता है a1 upon a2 is equals to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 e1 divided by a2 is equal to b1 divided by b2 is not equal to वेटा क्या c1 divided by c2 देखो अभी जस्ट निकाल के देखा इसकी वैलू तो कितना है वेटा minus 1 by 2 equal to minus 1 by 2 और c1 और c2 वेटा कितना दिया है minus 11 और c2 कितना दिया है वेटा minus 22 minus minus plus तो 1 by वेटा कितना 2 लेकिन ही positive होगा तो not equal है मतलब वेटा क्या inconsistent है ठीक है ना inconsistent yes sir कोई दिक्कत है no sir मज़ा आ रहा है yes sir जादर टाइम नहीं अपने पास 15 minutes है ना तब तक 2-4 questions तो होई जाएंगे तो फटा फट बना देता हूँ अकर आप इस video को सही से देख लो कि दोनों video को आपको यह question आ रहा है क्या कि नहीं आ रहा है चलो तो छोड़ देते हैं ठीक है ना रिगनो बट्री वाला देख यह से फटा फटा ना तो दोनों बट्री को बना देते हैं और आपका 29 वाला बना देते हैं ठीक है दो कुष्चिन तो बनी जाएंगे अभी के अभी में तीक है ना प्रिटा ना जाएंगे जाएंगे अपका 29 वाला बना देख यह जाएंगे तो फटा पट देखा पहला वाला ने लेते हैं यह वाले के लिए तो लेचिस में क्या दिए तापने पास में भी थीका 1 minus sin theta और 6 theta plus 10 theta यह जाएगे बिटा कितना 6 theta 1 minus sin theta और 6 theta को लिख सकते हैं बिटा कितना इसको भी convert कर लो 6 theta को लिख सकते हैं 1 by कितना cos theta है न 6 theta को लिख सकते हैं 1 divided by cos theta और 10 theta को लिख सकते हैं sin theta divided by cos theta है न क्या बिटा ठीक है हलो यास सर इधर देखो यह हो जाएगा कितना अपने पास में 1 by cos theta और यह हो जाएगा बिटा 1 minus sin theta उन्हीं इतना लेट आ रहे हो है 1 plus sin theta क्या सो रहे थे क्या भी तर cos theta और cos theta आपसे multiplied हो कितना बन जाएगे देखो इधर देखो 1 minus sin theta और यहाँ पर बिटा कितना 1 plus sin theta और divided by बिटा कितना cos square theta यह बताओ हमारे पास क्या है बिटा इसको मैं खोलो इमार ठीक है तो खोल जैसा आपको लगे 1 minus sin theta 1 plus sin theta वो क्या लिख सकते हो 1 minus sin square theta a square minus b square की property लग जाएगे न यह सर्थ देखो a minus b और a plus b क्या होता है बिटा a square minus b square स्म प्रोपरटी का यूज करो कि जैसा बनेगा कि नहीं बनेगा तो 1 minus sin square theta क्या होता है बिटा cos square theta divided by बिटा कितना cos square theta तो 1 आ गया यही क्या है बिटा अपने पास में रहे से है हो गया गया यह इसका दूसरा वाला question नहीं बनाते है 1 plus stick theta divided by बिटा कितना stick theta और sin square theta divided by बिटा कितना 1 minus cos theta जब भी ऐसा question मिले दोनों side ले लो ठीक है एक single side का सोचो ही मत लेटे को इसको क्या लिख सकते है बिटा 1 by cos theta ठीक है ना और इसको क्या लिखा जा सकता बिटा 1 by cos theta यह हो जाएगा बिटा 1 minus cos square theta है ना यहाँ पर 1 का square भी कर लो 1 minus cos theta ठीक है इसका देखो LCN लोगे बिटा तो क्या बन जाएगा यह cos theta plus 1 divided by बिटा कितना cos theta और यह cos theta उपर चला जाएगा divided by 1 है ना यहाँ पर property अगें यूज करेंगे a square minus b square बिटा कितना a minus b और a plus b है ना ती हो जाएगा बिटा कितना 1 minus cos theta और 1 plus cos theta ठीक है ना और 1 minus cos theta क्या कर जाएगा बिटा इस cost कर जाएगा 1 minus cos 1 minus cos तो 1 plus cos theta is equal to 1 plus cos theta proved हो गया yes sir ठीक है चलो और कौन सा question बनाना है sir वो एक और question है उसका 29 वाला ठीक है 29 तो यहीं बना देता हूँ देखो इदर देखो जब भी वो ऐसे question मिले मैंने क्या बोला है बिटा एक्स स्क्वाइर प्लस 3x प्लस 2 find the quadratic polynomial हूँ 0 जार ठीक है ना कोई दिक्कत नहीं है इससे retention नहीं लेना अपने को सबसे पहला अपना basic basic काम क्या होता है बिटा ax स्क्वाइर प्लस bx प्लस c हैना तो a की बिटा वालू कितना 1 b की बिटा वालू कितना 3 c की बिटा वालू कितना विटा 2 है ना 2 देखो हमें पता है विटा यहां पर क्या लिखा है कहना कि alpha and beta are zeros of quadratic polynomial ठीक है ना यहीं बोल रहा है ने question पे यहां और क्या बोल रहा है वहां प्लस बढ़ाने से कोई दिक्कत नहीं है ठीक है ना कि हमारा एक जीरो बढ़ाने से कोई दिक्कत है तो हमसे question में क्या बोल रहा है वह पेरा find the quadratic polynomial हो जीरो देखो अभी पहले रुको पहले alpha plus beta हम solve कर लेते है alpha plus beta is equal to क्या होता है विटा अपने पास में minus का by यह ना alpha plus beta विटा विटा किसना देखो minus कभी तो विटा किसना minus minus का 3 equation number विटा किसना 1 ठीक है ना अब इसको ऐसा करके रखो ठीक है कोई दिक्के देखो यहां पर no sir अब देखो दूसरा वाट गरो alpha into beta विटा कितना होता है c divided by c अब देखो 2 divided by 2 अब देखो 2 है ना equation number 2 अब देखो में यहां से बनाऊंगा तो बच्चा हो जाएगा confused तो मैं इस question को इस तरीके से बनागे ही ना करो मैं इस question को क्या करो अब यहीं से इसको solve कर ले तो इधर देखो इस method में क्या होता है confusion बढ़ जाएगा ठीक है ना जहां पर confusion बढ़ जाएगा उसको करो ही मत क्या करो आप इसको ऐसा लिख लो x square plus 3x plus 2 equal to 0 middle time speed करना आता है बिल्गो देखो 1 और 2 को अपर से multiply करोगे बिटा क्या हो जाएगा 2 है ना और 1 plus 2 करोगे तो क्या मिल जाएगा 3 मिलेगा की नहीं मिलेगा ये बताओ ने सर्थीक है ना तो देखो इसको आप लोग ऐसा लिख सकते है x square plus 3x के प्लेस है कितना x plus 2x plus 2 equal to 0 है ना देखो प्यर बन गया x का common लिया तो x plus 1 यहाँ पर 2 का common लेने पर बिटा कितना x plus 1 equal to 0 तो एक x plus 1 और एक बिटा कितना x plus 2 equal to 0 जब comparison करोगे x plus 1 को 0 से तो एक x की value बिटा कितनी मिलेगी minus 1 और x plus 2 is equal to 0 तो इधर दे value आप बिटा कितना minus 1 और दे value आप minus 2 ठीक है? येस सर्थ देखो एक कौलफा मन लो कौलफा की बेटा वेलू कितना माइनस बन और बीटा की बेटा की बेटा कितना माइनस टू कोई दिक्कात है यहाँ पर? नो सर्थ बहुत अच्छी बात है अब according to question अगर मैं देखू एक नया polynomial बनाना है अब इस quadratic polynomial के लिए वो क्या बोलगा है? कि जो roots है वो roots कितने है अपने पास में? एक है alpha प्लस वन और एक कितना है बेटा? बीटा प्लस वन है नो? तो हमें पता है यह स्थो बीनो कि alpha प्लस वन प्लस बीटा प्लस वन देखो alpha plus beta कितना हो था बिटा minus का bya ना yes alpha plus 1 alpha की beta value कितनी थी हमारे पास minus का 1 ना और plus का 1 ठीक है ना beta की value कितना बिटा minus 2 plus 1 minus का bya देखो 1 से 1 कट गया minus 2 में से 1 चला जाएगा बिटा minus 1 ना minus से minus कट जाएगा 1 divided by 1 is equal to bya अभी इसको equation number 1 माल लेगे अभी अभी ठीक है आएगा किए थीद्टी प्लाएगा कितना है यहां थाएगा है ना no sir बहुत अची बात है alpha plus 1 beta plus 1 is equal to beta कितना c divided by a यहाईगा yes yes sir बहुत अची बात है alpha की beta value कितनी थी हमारे पास ते minus 1 plus one and beta कितना थीटी हमारे पास में? minus 2 minus 2 plus 1 देखो 0 से किसी इसको multiply it करो कि बेटा तो क्या आजाएगा 0 ही आजाएगा 0 divided by 1 देखो A की value यहाँ पर भी 1 है A की value यहाँ पर भी 1 है ठीक है इसको equation number 3 कर दो A is equal to 1 B is equal to 1 और C की बेटा value किसनी 0 कोई दिक्कत है ना स्री इसको equation number 1 में रख दो तो required polynomial क्या लिखा था बेटा मैंने A X square plus B X plus D तो बेटा A की value क्या है अपने पास 1 ना तो 1 X is 1 और B की value भी 1 तो X और C की value बेटा किसना 0 तो क्या required polynomial आगया अपने पास इस तरीके से बनाओ ज्यादा अच्छा है ठीक है आप चाहो तो मैं इस मेथड से बना सकता हूं वट यह लंबा बड़ेगा आपके लिए ठीक है ना इस मेथड को एडाप्ट नहीं करेंग यहां पर यहां पर यह थोड़ा सा कारगर नहीं है इस चलो इसा कुश्चन भी देख लो फटाक्षे दोलों कुश्चन भी आपके लिए बना देता हूं तो 32 वाला भी हो जायागा ठीक है ना फिर बांकी आपके लिए छोड़ देंगे वो कल करवाएंगे ठीक है कब पेपर है आपका पेपर है सर्मेरा मैज का पेपर है पेंट को अब टाइम है ना बहुत टाइम है आज वीडियो देखना ठीक है इसको पहले चलो जितना में बनार हो उतना जरूर देखना ठीक है पर बांकी जो छूट जायाँए तो बात की वाज है इधर देखो पेपर दूसरा बाला बताता हूँ इसको सिखा चुका हूँ तो पहले इसी को बताता हूँ कि के बी वाले को देखो अब फेज़ा अब फादर एंग इस सानी फोटिफाइप यह देखो तो लोग अगर फादर की इसको बिटा कितना मालने चंसीडर कर ले जाते एक्स ना और फादर की इसको बिटा किया मालल लेते हैं एक लए इसले पहले की बात कर रहे ठीक है ना तो पांच साल पहले तो पांच साल पहले की बात आठीक है रहे तो प्रोडट Yap धेखो इसमें भी 5 माइनस होगा और य में भी कितना होगा 5 माइनस होगा कोई दिक्कर तो नहीं है पहुत दिन बेटा कितना 120 124 दियर प्रेजेंट इस हमें निकालना है equation number बेटा क्या 2 दिमाग लगाओ अगर इसको इस तरीके solve करो कि थोड़ा लंबा बनेगा तो क्या करो यहीं से दिमाग लगाके x या y की value निकाल लो तो x is equal to बेटा कितना 45 minus y ना इसको equation number 2 में put कर लो तो जहाँ पर x है महाँ पर क्या जाएगा बेटा 45 minus y minus का 5 y minus 5 is equal to बेटा कितना 124 है ना yes sir multiply कर रहा हूं y का multiplied 40 minus y के साथ में minus 5 का multiplied 40 minus y के साथ में 124 क्यों जाएगा 40y minus y square minus में बेटा किस्ता हो जाएगा यह 200 minus minus plus 5y is equal to 124 ठीक है ना कोई दिक्कत तो नहीं है yes देखो तो कितना हो जाएगा बेटा आपने पास में minus y square और यह बेटा कितना plus का 45y ठीक है ना और यह इधर की दरफ ट्रांसफर हो के जाएगा बेटा कितना 124 और plus का बेटा कितना 200 है ना तो minus y square plus का बेटा कितना 45y और यह किस्ता हो जाएगा बिटा अपने पास में 324 है ना इसको माइनस Y स्कॉर माइनस प्लस का 45 Y माइनस 324 is equal to 0 यह हो जाएगा बिटा Y स्कॉर माइनस का 45 Y प्लस का 324 is equal to 0 ठीक है ना येस देखो यह हमारे पास 324 है तो 324 को कुछ इस तरीके से फैक्टर बनाए जिससे मारा काम हो जाएगा ना तो 36 इंटू बेटा multiplied by 9 ठीक है करके देखो किस्ता आ रहा है 324 ना देखो तो Y स्कॉर माइनस 36 Y प्लस का 9 Y है ना प्लस का 324 is equal to 0 उपन कर लो तो Y स्कॉर माइनस 36 Y माइनस का 9 Y प्लस का 324 is equal to 0 है ना तो Y का कॉमल लेने पे Y माइनस का 36 9 का कॉमल लेने पे Y माइनस का 36 is equal to 0 तो Y माइनस 9 और बेटा Y माइनस का 36 है ना equal to 0 तो इधर दे बैलू आप 9 और दे बैलू आप जो अगर आप क्या लेते हो बिटा इसमें 36 लेते हो तो य वाले तो य हमारे पास किसको माना का नियर ले लेंगे, तो वटा फादर की एच क्या होजाएगी? 45-45 माइनस का नाइज तर इसना किस्टा वटा 36 है ठीक है? Yes Sir जीय था वटा आज का स्विशन आपका, ठीक है? Yes Sir इसना कुछिन मनाएं होंगे